मुझे यहाँ अपमानित करने के लिए लाय थे, अब मैं किसी को क्या मूँ देखाएप पार्वदी तुम ये क्या सोचने लगी वही जिसे सोचने के लिए आपने मुझे बाद हैं नहीं, मैंने तुम्हें बाद ये नहीं किया यह सोच तो तुम्हारे नारी सुलब शोब का परिणाम है तुम बार बार यह क्यों भूल जाते हों कि तुम साक्षात शक्ति का अफ्तार हो कि तुम्हारे इस रूप परिवर्तन के पीछे भी शिवशक्ति का कोई विशेश उधेश्य ही है पाप का विनाश तथा पुन्य का उध्धान ही निष्टित रूप से देवी पारवती के रूप परिवर्तन का रहस्य वह उद्देश था पाप के प्रतीक असुर्गन सदाही अहंकारवश देवगण को परास्त करने वह आशांती उत्पन करने में संदग्न रहे इस उद्देश की पूर्ती के लिए दुष्टता के प्रतीक दो दैत्तिकुत्र शुम्धुनिशुम्ध अपनी च्छाओं को पूर्ण करने के निमत ब्रम्ह देव की तपस्या में रत तो संद्दा के प्रतीक देवगण उन्हें समाप्त करने के प्रयास में चुके हैं अजम्ध जम्ध प्रतीक देंग की तरीक देवगण प्रतीक देवग निम्हाओं ओम्रम्रे नमाइ ही नमा शुम निशुम तुम्हारी तपस्या सफर हुई तपस्वियों हम ब्रह्मदेर तुम्हारी तपस्या प्रसंद होकर तुम्हारे सम्हों को बस्थित हुए हैं हम तुम्हे वर्दान देने आये हैं शुम निशुम आप हमारे वर्दाता नहीं हमारे शेत्रु है ब्रह्मदेव आपने तपस्या में हमें इतना कश्ट क्यों दिया हमारे साथ ये पक्षबात क्यों हम जानते हैं आप दिरताओं के के लोनों करोत की जौब्ध हो दो रहां को को ब्रहुदा नो अज्ब दिश्चुम हम तुम्हें अबारद शक्त्य को बर्दान डे सकते हैं परतु अमरत अमर्दा का बर्दान देना हमारे वैद्स में भी नहीं है क्यों कि जन्म लेने वाले का मरण मिश्चित है प्यतर कठोर दब कि हमने वरने जाने के लिए किया है एक बार फिर समझ लो कि हम तुम्हें यहां बर्दान देने के लिए ही उपस्तित हुए हैं और ये भी कि जिसने जन्म लिया है उसकी मित्यू निश्चित है इसलिए तुम अपने किसी ऐसे मारने वाले का चुनाव कर लो कि जिसका स्थित्वी असंभव वो अपनी बात को और अधिक सपच करें ब्रमुदेव तो सनो है तुव ये वर मांग सकते हो कि तुम्हारा मरन किसी पुरुष के हाथ नहीं परुष के एक हम यहीं वर्दान चाहिए ब्रम देव कि हमारे मिलती हूं किसी पुरुष गाथ नही पुरुष हमें मार सकेगा नहीं तो भला इस्त्री हमें मारने का साहस कैसे करेगी फिर तो हम मरेंगे ही नहीं पुरुष हमें मारेगा नहीं इस्त्री हमें मार नहीं सकेगी फिर तो हम अमर हो ही जाएंगे भली बाती सोच विजार कर लो इस्त्री की शक्ती भी कब नहीं होती ब्रह्म देव हमें मारने वाली इस्त्री ऐसी हो जिसने मा के गर्ब से जिनम ना लिया हो और वो इस्त्री विवाहित नहो कुवारी हो और वो हमें तभी मार सके जब हमारे मन में उसके प्रती आकशन उत्पन हो जाए फिर तो ऐसी किसी इस्त्री का अस्तेतु ही नहीं होगा और ना हमारा मरान संबह होगा हाँ हाँ ब्रह्म देव हमें ऐसा ही परदान चाहिए तथा तु गिरिचा गिरिचा मा आदिशक्ति गिरिचा क्या इस प्रकार रोना सुबगना तुम्हीं शोभा देता है तुम शक्ति का अवतार हो एक मात्र दृष्टी विक्षेप से तुम इस जगत में प्रलाय मचा सकती हो फिर अचानक तुम इतनी अबला कैसे होगे अपने पती द्वारा किया गया यह ग सकती हूं जो हो चुका है उसे भूल जाओ और अब तुम्हारा अपमान नहों ऐसा उपाई करो क्या है वो उपाए जहां अपमान होता है वहां तो स्वाभिमाने को एक बल भी नहीं ठहरना चाहिए तुरद चली जाव यहां से पर स्वामी मुझे यहां से जाने के आज्या वारी रदय की व्यथा का पता है। इसलिए आग्या की चिलता किये बिना स्वाभिमान की रक्षा के लिए तुरत इस मंदराचल का त्याग कर दूँगी। अपना कॉर्वर्ण पुना प्रदान करने के लिए विवश्च कर दूँगी। तो दूसरी और असरों ने अपने इच्छा पूर्दी के लिए देवदाओं पर आक्रमर कर दिया। उल्या प्र कर दिया उल्या राप्त्त ! कि इंद्र देव सरक शिंढासन का धिकार शक्तिवान का होता है हम दोनों शक्तिशाली है और हमें प्रहमा का वर्दान प्रापत है, के हम अमर हैं जनमल लेने वाले की मृत्यों भिश्चित है जोमने श्लावम, लगता है आज तुम गोरों की मृत्यों मेरे हाथों दिखी है ये तू नहीं, तेरा अभीमान बोल रहा है मैं तेरा ये अविमान चूर चूर कर देता हूँ नियुक्त नियुक्त चूर चूर कर दो शुक्त चूर कर देते हुआ। कि अधिराज महाशक्ति शाली शुम्ब निशुम्ब की जय हो माता महालक्ष्मी की जय हो कहीं देवराज किस प्रयोजन से आना हुआ प्रभू प्रयोजन तो आपको क्यात है शुम्ब निशुम द्वारा उत्मन संकट से हम सभी का उध्धार करें प्रभू आप पर आए संकट से अपरसन हम भी है देवराज और आपसे हमें पूर्ण सहान गूती भी है किन्तु हम भी वही कहेंगे जो परमपिता ब्रह्मा ने आपसे कहा कि जब तक शुम्ब निशुम्ब अत्याचारों की सीमा का उलंगन करके अपनी तपस्या से प्राप्त पून्य समाप्त नहीं कर लेते तब तक आपको स्वर्ग के पुन्ह प्राप्ति होना असंभा है देवराज तो अब हम क्या करें ब्रभू कहां जाएं आपके इन शब्दों से आपकी चिंता प्रकट हो रही है देवराज प्र आपको हम इतना संकेत और विश्वास देते हैं इस ब्रह्म देव के वर्दान के अनुसार एक आयोनी जब कुमारी कन्या के हाथ हो शुम निशुम का वद समय आने पर अवश्चियी होगा ओम् प्रमबदेह, हरादाम आपकी तपस्यात्स, जबढ़े आपने मेरी वुकार पर मुझे दर्शन देने की कृपा की, इससे मैं अपना सौभा के मानती हूँ, किन्तु तपस्या की सफलता तब मानी जाएगी ब्रह्मद्यव, जब आप मुझे मेरा पूर्व वर्ण और रूप पुना प्रदान करेंगे. मैं आपको ये वर्दान देता हूँ, क्या आपके शाम वर्ण से, शाम वर्ण वाली एक अजन्मा दिर्वे कन्या हुत्वन हो, और आपको अपना गौर्वर्ण एवं रूप उन्हे प्राप्त हो. देवी, आप सुद्पन इस अजन्मा दिव विकन्या का नाम कौशिकी है. कौशिकी? हाँ, कौशिकी. यही कौशिकी, फ्रत्वी पर अत्याचारों की सीमा लांग जाने वाले, शुम निशुम के अंत का कारण बनेगी. अर्थात, मुझे काली बनाने का उद्देश, कौशिकी को पकट करना था. आप स्वयम जानती हैं, देवी पारवती, कि शिव की रिरात सधय वद्भुत होती है. देवी कौशिकी, आप इसी परवत के सामने वाले शिखर पर निवास करें, घटना प्रवाह और समय की गती के साथ, शुम निशुम अपने वद्द के लिए प्रिदित होकर, आपके संभुत स्वयम आ जाएंगे. देवी कौशिकी रे ब्रम्भ देव के वर्दान के अनुसार, तुष्ट असरों का संधार आरंभ करते हैं। सेनाबती मोहासु के मुख से कौशिकी के पराक्रम, रूप वगुण का वर्ण सुनकर, शुम निशुम उसे प्राप्त करने के लिए लालाइत हो थे। किन्तु वे भविश्य के घटनाक्रम से अन्भिग्य थे। जबकि शुक्राचार दोनों का भविश्य जानते थे। अता होनों ने असरों की सुरक्षा के लिए दैत्य शक्तियों का आवाहन गिया। ए जगत में विद्यमान शक्तिशाली दैत्यों मैं तुम्हारा आवहन करता हूँ। दैत्यचाधी के उत्थान के लिए तुम्हारी आवशक्ता है। इसलिए ए शक्तिशाली दैत्यों पित्री पर आजाओ। चुक्तर अचारे तुम्हें बुखारता है। क्या मेरी सुध्या प्रभावहीन हो गई। क्या नए आसरों की उत्पती हे तुखी गई मेरी तपस्या सर्वता वेर्थ हो गई। इन आवतियों का कोई प्रभाव दिखाई क्यों नहीं देता। हाहाँ हाहा। मेरा नाम चंद। और मैं मुंद। प्रणाम दैप्त गुरु शुक्राचार्या मैं सुगरीव भी आपके आवाहन पर प्रकट हुआ हूँ तुमारी विशेस्ता क्या है गुरुवर बुद्धिमान दैप्त होने के नादे मैं शक्ति की अपेक्षा बुद्धी का अधिक प्रयोग करता हूँ कृपा करके बताए कि मुझे क्या करना होगा शक्तिमान और बुद्धिमान दैत्यों के प्रकट होने से मेरा आवाद सपर हूँ किन्तु मुझे शक्तिमान और वर्दानी दैत्यों शुम निशुम के भविशी की चिंता है क्रोध भावावेश और तेजना में वे कभी भी कोई भी अनुचित कारी कर सकती है तुम सभी का ये दाइत्व है कि तुम सर्क जाकर उन्हें उचित परामज दे कर उनकी साहिता करो चंड मुंड और सुग्रीव हाँ दैत्य राज दैत्य गुरु शुक्राचार आप दोनों की सुरक्षा के विशे में अत्यधिक चिंतित है इसलिए अब उनकी चिंता का भार मैंने अपने उपर ले लिया है दैत्य राज बताएं वह पूर सुन्दरी कौन है जिसमें आपके सुरक को नरक बना दिया है हमें आग्या दे दैत्य राज हम आपकी प्रसनता के लिए जो भी कर सकते हैं आवश्य करेंगे चंड मुंड किसी कोषपी नाम की देवी ने हमरे राक्षत सेनिको का वत कर डाला है हमें सेनिको के मारे जाने का दुख नहीं है अब हमें दुख केवल इस बात का है कि हम उस अंबंसंद्री की छलक मात्र पाने के लिए लिए विकल है सुना है केलाश के शिकर पर एक दिव्वे महल में रहती है वो चंड मुंड किसी भी परकार उस सुन्दरी को यहां लाने का प्रबंद करो देते राज हम अवश्य उस सुन्दरी को यहां ले आएंगे कें तु सावधान विजय होकर लोटना ऐसा ही होगा देते राज जगा धीपती महावणी देते राज शुन्द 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 जेश पुत्री कोशिकी माता शुन्द शुन्द के भीजे हुए भयंकर राक्षस इस और बड़े आ रहे हैं इसलिए मैं यहां तुमारी रक्षा के लिए उपस्तेत होई हूँ शक्तिदायनी माता पारवती से उत्पन्द मैं अजद्मी कोशिकी अपनी रक्षा स्वयम कर सकती हूँ कि तो एक माता अपनी पुत्री के प्रति निश्चिंद कैसे रह सकती है रह सकती है अत्वा नहीं रह सकती है ये तो तुम ही जानो माता मैं तो किवल इतना जानती हूँ कि मेरे प्रती तुम्हारी इस चिंता के कारण मुझे तुम्हारे दर्शन तो हो गए पहले तो मैं सूच रही थी कि अपना कारे पूर्ण करकी तुम्हारे अस्ते तुम्हें पुनह समाने तक मुझे ही सारी लिलाएं अकेले ही करने होंगी पर अब तुम आ गई हो तो मेरा अखेला पन भी दूर हो जाएगा पुत्वी स्वार्गाधि counties पेस, महाबली, जाद राज, शंड़्डि जे धरती आ हो जाएगा कि यण आस्अबती महाबली, जंद मुंड Peng तुम्हारा प्रवेश कौश की महले में अब कदापी नहीं होगा तुम दोनों यदी अपनी रक्षा चाहते हो तो पातार लोग लौट जाओ अन्यथा मुझसे युद्ध करो करने के लिए ही मैंने चामुंडा का रूप धारन किया है हम पाताल के महावीर युदा है युद! याँ! महादेवी महाशक्ती मता चमुणना की! जै- लगता है सुन्दरी कौशिकी की रक्षा के लिए कालिकाही चामुणना बनकर प्रकट हुई है वो कुछ भी बने कुछ भी बनकर प्रकाड़ो उसे समाप तो करना ही होगा इसके लिए आपको अपने चमतकारी साथ ही रक्त पीश का आवान करना होगा हाँ असुष रोभणी चमतकारी रक्त पीश हम तुम्हारा आवान करते है रक्त पीश रक्त पीश वहाँ चम्ट आपता है वहाँ वहाँ हाँ वहाँ रखन्थी स्नु वहाँ स्वार जीप दी असरुसम्राँ भैतिराज शुम्ब निशुम्ब की रखत भीच तुम्हारे आगमन से हम प्रसंद हुए भैतिराज मेरा आहन क्यों किया रखत भीच तुम तुरंद जाकर चमुन्दा और कालिका को समात करके सुन्दरी कोशी के को यहां ले आओ असुर सम्राठ शुम्ब निशुम्ब आपकी अग्या मानकर आपका प्रण पूरा करना मेरा प्रम करतव्य है मैं अपना करतव्य हवश्च पूरा करूँगा क्या हुआ देवी यह शंक तो दी सुन रहे है ना स्वामी यह कौशिकी का आभान है मेरे लिए क्या हुआ है कि अधिश्ट अलोकिक अधिति ए सुन्दरी मैं यहां तुमसे विद्ध करने नहीं आया हूं मैं तो तुम्हे आदर पूर्वक स्वर्ग लोग ले जाने के लिए आया हूं महावली शुम्ब निशुम्ब तुम्हे लोग विजेता है तुम उनके हदेश सिंगासन पर विराजमान होकर तुम्हे लोग समरग्गी बन जाओगी और जगत के सर्वत तम सुगो भोगोगी आओ मेरे साथ आओ सुर्ग लोग दरो मेरे साथ झाल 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 जब तक रख पीच के जट की एक फूम विशेश है तक रख पीच को कोई समात नहीं जर सब्सक्त हुआत क्या बाताल लोक का सर्व शक्तिशाली असूर रक्त बीज मारा गया भाया शुम मुझे यॲुद भूमि में जाना होका। हसूर देना तैयार हो आगे बढ़ो। महाशक्ति शारी देतराज निशुम की। भाया निशुमी। हम तुमें उस कालिखा के साथ यॲुदक करने के लिए अकेले नहीं जाने देंगे, वो सुंदरी कोशी की साथ, ध्यानक और समथ्कारी काली का चमुन्दा है, हम अपने अनेकस उर वीरों को उसके प्रहरों कारण खो छुके हैं, इसलिए हम तुमें यूदमें अकेले नहीं जाने देंगे, हम भी तुम्हारे साथ चलेंगे है सुंदरे में, है रूप करविता, है सोपन सुंदरी तुम्हारे सुंदरे के सम्मोहन में हम तो ये भी भूल गए कि हम यहां युद्ध करने आये हैं ऐसी सरुस्रेश्ट सुंदरी से युद्ध करना कौन चाहेगा युद्ध नहीं करोगी, तुम मुझे प्राप्त कैसे करोगे? तुम जैसी परम सुंद्री से युद्ध करना, अपने पौरुष का अप्मान करना होगा तुम्हें तो बिना युद्ध किये, स्वैम को हमें समर्पित कर देना चाहिए हमारा सारा बल, वैभाव, तुम्हारे चाड़ों में समर्पित है सुंद्री, फिर युद्ध की क्या अवशक्ता है? और मेरी प्रतिज्ध का क्या होगा? प्रतिज्ध? कैसी प्रतिज्ध? तुम्हारे सेवकों ने तुम्हें पताया नहीं कि मैं प्रतिज्ञा कर चुकी हूँ कि मैं उसी पुरुश से विभाख करूंगी जो युद्ध में मुझ पर विजय प्राप्त कर लेगा प्रतिज्या तुम्हारी प्रतिज्या सुन्दरी प्रतिज्या पुरुष से पूर्ण बुरुशी क्या करते हैं। तुम जैसी कॉमलांगी सुन्दरी को प्रतिज्या करना शोबा नहीं देता। कॉमलांगी प्रतिज्या करें तो उसकी कॉमलता नश्ट हो जाती है। दुष्टो, नश्ट तो अब तुम्हे होना है, मुझसे युद करो, अनिता मैं तुम्हे समाप्त कर दूँ, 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 समाप इस सुंद्री पर हमारे अधेरे अन्न कोई प्रहर नहीं करेगा आज़ा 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 मैं तुम्हें अंदिम्बार सावधान करती हूँ यदि अपने सर्वनाश से बचना चाहते हो तो इसी समय अपने असुरों को साथ लेकर पातार लोग चले जाओ आज़ा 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 वाले अमार हूँ! मेरे पुत्रे कॉषिकी तुमने अपने पिता के पराक्रमी रूप की गर्मा बढ़ाई है और अपनी माता के शक्ति रूप को भी सार्थक किया है माता पिता का आशिरवाद और कृपा संतान के साथ हूं तो उसका अहित कौन कर सकता है धन्य है महा देवी कोशिकी की आपके कारण सारे देवगण चिंता मुठ्ध हो गये शकती स्वरुपिणी महा देवी कोशिकी की मेरे उंदेशित और करता प्रव Stephen हुआ अब मैं शक्ती स्वरुपिणी माता के अंगों से एकाकार हो जाऊंगी तथास्त तूँ स्रिलों की नाथ भग्वान भोले नाथ की टेस्ट पुछे प्रमेश्वराय नमो नमहा ओम विग्नेश्वराय नमो नमहा मेरे यहां उपस्तित होने से आपको कोई असोविधातो नहीं हुई का जागन गणेश देवरिशी असोविधा की शंका आपके मन में आई कैसे नाराय नाराय वो इसलिए कि जब मैंने यहां प्रविश किया तो आपकी दृष्टी में वो हर्ष की स्विक्रिती नहीं थी जो किसी अतिती के आने पर अतिते की दृष्टी में होती है आपके मेत्रों में क्रोध की जलक्ती शिवनंदर देवरिशी आप तो हमारे पुझे हैं आप पर भला क्रोध का क्या कारण यह अनुचित कार्य तो हमें ही पाप का भागी बना देगा एवरिशी हमने आपको क्रोध से नहीं आश्चरे से देखा था और आश्चरे का कारण यह था कि आप तो कभी इस ओर पतारते नहीं आज बढ़ारे हैं तो अवश्य विशेश उद्देशिये के साथ भी बढ़ारे होंगें और यह उद्देश आश्चरे उद्पन्न कर दिया है विग्नमी आशक आपको विचार सत्य है मैं यह तो रही कहूंगा कि मैं मात्र आपके धर्शन करने आया हूं कि दूं से सबिक् अधिवे बुद्धी और देवी सिधी के साथ विभा करने की पस्जात आपने माता-पिता और कैलाश को तो सरवता भूली गए हैं कि आमाता-पिता को कैसे भूला जा सकता है तो फिर अधिर आप कैलाश क्यों नहीं कि आप कि समर्ठी में दर्श्यमान नहीं होता जब आपकी और कार्थिके के हाथ से और हाथ से से पूर्ण किलकारिया का इलाश पर गुंजा करती थी क्या आप को स्मर्ण है कि आप दोनों को साथ-साथ परसंन मुद्रा में देखकर भगवान भूलेनाथ और माता पारवती का मुख परसंन हो उड़ता था आप दोनों को समीप पाकर उनका हिरदय आनदित हो जाता था इतना ही नहीं जो भी भक्त भग्वान भोलेनात और माता पार्वती के दर्शनार्थ कैलाश पर आता था वो आपके भी दर्शन पाकर धन्य धन्य हो जाता था कि वो सब आपको स्मर्ण हैं है क्यों नहीं देवरिशी अवश्य है यदि है तो फिर आप इतने समय से वहां आये क्यों नहीं आपके माता पिता आपके प्रतिक्षा करते रहते हैं पर उन्तु किसे से कुछ कहते नहीं उनका दुख देखकर मैं भी दुखी होता रहता हूं आज मैं यहां यही दुख प्रकट करने आया हूं देवियों कहीं ऐसा तो नहीं कि आप दोनों की मुह में शुरिक गजानन ऐसे खो गए ऐसे खो गए कि उन्हें अपनों का ध्यान ही नहीं रहा नहीं देवरिशी नहीं ऐसा कदापी नहीं है अगर पूजा का स्तान पाने के कारण श्री गणेश अपने आरादगों के उद्वार में इतने व्यस्त रहते हैं कि इन्हें शन भर के लिए भी आवकाश नहीं मिलता हमने तो अनेक बार इनसे कैलाज चलने का निवेदन किया परन्तों यहीं कहते रहे कि कोई विशेश अफसर आएगा तो कैलाज चाकर माता पिता के दर्शन करेंगे मान लेते हैं मान ही लेते हैं कि श्री गजानन को समय ही नहीं मिलता कि तु ऐसी स्खिती में आप दोनों तो कैलाज जा सकती हैं पुत्र वध्रूं का मुख देखकर भगवान भुलेनात और माता पार्वती अधिक परसंद होते दिवरिशी आपकी नारद लिला तो जगत प्रसिद्ध है विवादे और भेदे उत्पन्न करने में आपकी लिला को श्रेप राप्त है अर्था आपकी बातों से आशंग का उत्पन्न होती है कि आप कहीं पती-पतनी तथा माता-पिता वपुत्र के बीच संगर्षका विजारोपण दो नहीं कर रहे नार आए। आप मेरे विशे में ऐसा विचार करके मेरे साथ अन्याय कर रहे ! नहीं देवरिशी आप लोगों के बीच बैमनस से उत्पन करके क्या मुझे भगवान भोले नाथ माता पारवती स्वयम आपके बुद्धी सिध्धी के क्रोध का पात्र बनना है नारायल नारायल मेरे अधिक समय यहां ठैवने से आपकी शंकाएं भी अधिक विस्तार पाएं यहात है मेरा यहां से प्रस्तान करना मेरे जी उत्तम होगा नारायल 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 देवशी प्राम प्रानाम देवशी प्रानाम देवशी ओह हो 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 चंदर देव और देवी रोहिणी नारत का प्रनाम सुईकार करें सब कुशल मंगल तो हैं आपके समक्ष प्रसन्न वदन प्रसन्न मुख हैं तो निश्चिती सब कुशल मंगल है देवर्शी चंद्र देव बहुत समय पस्शाथ हुई नहें इसलिए पूछा हाँ भेट तो बहुत समय पस्शाथ हुई हैं अब आपका कोई निश्य स्थान तो है नहीं जहां हम आ सके भक्त प्रहलात प्रक्रण के पच्चार तो आपने अपने आश्रम में भी जाना छोड़ दिया अब वहां अन्य रिशी मुनी ही निवास करते हैं अर्थात आप वहां मुझसे वेट करने गए थे नहीं देवर्शी हम वहां गए तो नहीं किन्तु आकाश में भ्रमर करते समय हम प्रित्वी लोग की स्थिती जान लेते हैं इस समय आप कहां से पधार रहे हैं और किस और प्रस्थान कर रहे हैं देवर्शी मैं गणेश लोग गया था श्री गणेश से भेट करने और अब अपने गुरू ब्रहस्पति के पास जा रहा हूँ किन्तु देवर्शी आप उदास क्या हो गए कुछ विशेश नहीं देवी बस कहें तो क्या बात है हाँ मन की बात कहने से मन की पीड़ा बाहर निकल जाती है फिर मन पीड़ा रहित हो जाता है श्री गणेश ने मुझसे एक ऐसी बात कह दी जो मेरे मन को चुप गई है क्या है वो बात देवर्शी ऐसा क्या कह दिया गणेशी ने अर्थात आप अपनी पीड़ा को अपने मन के भीतर ही रखेंगे पीड़ा भीतर रहेगी तो कस्ट देगी कहें देवर्शी ऐसा क्या कहे दिया गरेशी ने उन्होंने मुझे मत भेद और विवाद उत्पंद करने वाला बताया ये दोशा रुपन सर्वथा अनूचित है मैं तो सभी के कल्यान और उपकार की भावना लेकर ही जगत में भ्रह्मन करता है रहता हूँ निसंदे सभी देवगडी सत्ति को जानते और मानते हैं आप तो अपना संपूर्ण समय लोग कल्यान और परहित में ही व्यतीत कर देते हैं आप चिंता न करें देवर्शी इस प्रसंग को भूल जाने का प्रयत्न करें देवर्शी हाँ अब श्य प्रयत्न करूंगा नारायड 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 नारा प्रणाम गुर्देव और लगता है दिनों तुम बहुत व्यस्त रहते हो यहां आने का समय ही नहीं है तुम्हारे पास कि तुम्हारा मित्र परवत तुम्हें खोचते खोचते थकते हैं इस समय भी वह तुम्हीं को खोचने काया है मेरी ऐसी क्या आवश्यक्त आपड़ी गुर्देव नारद तुम्हें हमारा शिश्यत्व ग्रहन करके हमारी पुरुण सेवा की है जीवन भर देव हित एवं लोग हित में कल्यान कारी करे करके जगत में हमारे नाम को ज्वलित किया है इसलिए हम तुमसे प्रसंद है और आशिर्वात स्वरुप एक अद्भूत भेट देना चाहते हैं गुर्देव मैंने आपको गुरुदक्षणा ना देकर शिश्य का समुचित करते वे नहीं निभाया इसके लिए मैं लच्जित हूँ फिर भी आप मुझे कुछ भेट प्रदान करना चाहते हैं नारद हमने तुमसेथ्वा परवद से कभी गुरुदक्षणा की अपक्षणा ही नहीं रखी हम देव गुरु हैं और देव गुरु का स्थान अन्य गुरुँओं की अपक्षण मिशिष्ट होता है हमारे शिश्य हमारी कृपा के पात्र बन कर हमसे कुछ पाते ही है गुर्देव, आपने उस अद्भूत वस्तु की चर्चा करके मेरे मन में जिग्या से उत्पन कर दी है मेरे जिग्या से बढ़ती ही जा रही है कृपय आकर आप मुझे ये बताएं कि वो अद्भूत वस्तु क्या है सुनो नारद, मेरी बात ध्यान से सुनो स्वर्द के नंदन वन में पारिजात विक्ष के उपनी भाग पर एक अद्भूत दिव्यफल उत्पन हुआ है इसके विशे में हमारे अत्रिक और कोई नहीं जानता ये समझो कि इस पर हमारा एक आदिकार है तुम उस दिव्यफल को तोड़ कर ले आओ और हमारा उपार समझ कर अपने पास रख लो उस दिव्यफल को स्पष्ट करते ही इचित वस्तु प्राप्त हो जाती है जो कुछ देखना चाहते हो सब कुछ स्पष्ट दिखाई दने लगता है कि तु भूल कर भी उस दिव्यफल को खाने की भूल ना करना उसे खाने से क्या कोई अनिष्ट भी हो सकता है हाँ वो अनिष्ट कारी भी है है तो वात्यंत मधुर किन्तों उसे खाने के बाद भूख सदा के लिए नश्ट हो जाएगी उसे खाने के पश्चात और कुछ खाने की स्थिती नहीं रहेगी अब अधिक सोच विचार ना करो नारत उस फल को तोड़कर तुरंट स्वर्थ से अद्रिश्य हो जाओ क्या परवत इस विशे में कुछ जानता है नहीं सरवता नहीं वो इस फल के पातर नहीं है हमने उसे इस विशे में कुछ नहीं बताया तुम भी ना बताना अब जाओ शीग्रता करो जो आके इच्छा नारायड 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 नंदर्मन परिजात्वरिक्ष दिव्य फल कितना सुन्दर और मन मोहक वाता वरण है कैसी मादत्त अचाही हुई है प्रिये स्वर्ग का स्वामी होते हुए भी हम एकांद में तुमसे मिलने के लिए सदा व्याकुल रहते हैं यही स्थिती मेरी भी है स्वामी अपनी व्याकुलता की चर्चा मैं किस से करूं हमसे करो पर समय कहा है आपके पास तुम सत्य कह रही हो कभी राक्षेसों कभ है तो कभी स्वर्ग से पलायन कभी भ्रम्मा विष्णु महेश के पास आयता के लिए भाग दोड़ और कभी धर्ती पर होने वाले उत्पादों की चिंता इन सभी कारणों से प्रेम करने का अफकाशी नहीं मिल पाता प्रिये तुम्हारी मिडाल बाहों में समा जाने के इच्छा मनी मन उठकर रह जाती है स्वामी मैं भी तो आपके विशाल वक्ष में सिमर्ट जाने के लिए कबसे व्याकुल हो रही हूं अर्थात प्रेम की ज्वाला दोनों वो समान रूप से प्रच्व लेते हैं आज एक लंबे अंदुराल के पश्यात अकेले में हमें अपने मन की बात कहने का आप से अप्राप्त हुआ हैं आपको सदाही चिंतिद और दुखी देखके मैं भी अपने मन की बात काम से कह पाती हूं बस किवल दुखी होते रहते हूं स्वामी मैं तो कभी कभी ये सोचती हूं कि स्वर्ख सम्राथ और साम्रा के होकर भी हमें प्राप्त क्या हुआ है चिंता ना करू देवी चिंता ना करू हमारे दुखों का आबंध हो गया है हाँ और अब हमारे एकांत विलन में कोई बादा नहीं पहुचाएगा स्वामी नारायन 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 भजमन नारायन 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 है दिव्यफल मुझे विष्णु लोग के दर्शन कराओ जगत के पालनहार जगतिश्वर मेरे स्वामी है संसार को धन वैभव से सम्विध करने वाली जगदेश्वरी मेरी पत्नी है यहां भी प्रेम पक्ष प्रबल है नारायन नारायन है दिल्यफल मुझे ब्रह्मलोग कावलोकन कराओ अम ब्रम्ह देवाए नमो नमः देवी सरस्वती स्वामी पर्म्पिता आप धन्य है है दिव्यफल मैं देवादी देव महादेव के दर्शन करना चाहता हूं आटेव पती पर में शरायन नमो नमः तेवी देवी पर्म प्रेम भाव के अत्रिक अन्य कुछ भी नहीं दिखाऊगे अनृद्स नारायन नारायन इसका अर्थों यह हुआ कि अब तुम जो भी कुछ दिखाओगे सप्रेम मही होगा नारायन नारायन ऐसी परिस्तिती में तुम्हें अपने पास रखना मेरे लिए अनर्थकारी सिद्ध होगा मुझे कि यह होगा कि मैं तुम्हें अपने किसी कुझ्जी को भेंट कर दूँ नारायड नारायड स्वामी आप मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं मन के सागर में जब प्रेम का ज्वार उठता है तो ऐसा ही दिखाई देता है देवी यह अचानक आपको क्या हुगया है नहीं देवी यह अचानक नहीं हुआ है जो भी हुआ है सुभाविक रूप से हुआ है श्तिय तो यह सँ यह कि एनारत की प्रेम में दिविपल का प्रभाव है एंवेफल जिसी प्रकट करके दिखाता है उसमीं प्रेम का संचार कर देता है और उसी प्रेम संचार तरङंगों के व्रित में हम दुनों घिरे हुए हैं देवी याज आप कैसी बाते कर रहे हैं नारायर नारायर माता इस दीवय फल की विच्चतता से मैं भी चकित हूँ शुरी हरी इसलिए ये दीवय फल मैं आपके शुरी चरणों में भेट करने आया हूँ नाराद किसी की दी हुई भेट हम स्विकार नहीं करते ये दीवय फल तुम्हें गुरु ब्यस्पती से भेट में प्राप्थ हुआ है और सत्य तो यह है ये तुम्हें भेट में भी नहीं मिला है तुमने इसे पारी जात्वरेक्ष से चुराया है और चुराया हुआ फल हम कैसे स्विकार कर सकते हैं नाराद और नाराद वैसे भी इस फल का हमारे लिए कोई उप्योग नहीं है क्योंकि हम जो भी देखना चाहें अपनी दिव व्रिद्रिष्टी से देख ही लेते हैं और हम इसे खा भी नहीं सकते क्योंकि इसे खाने से हमारी शुधा हमेशे हमेशा के लिमिट जाएगी और हम अपने भक्तों का चड़ायावा प्रसाद भी ग्रहन नहीं कर पाएंगे श्री हरी उत्तम यहीं होगा कि तुम इसे शिव शंभू के चर्णों में समर्पित कर दो विश्पाई भगवान शिवी ऐसी दिव्य और विचित्र वस्तू को आत्म साथ कर सकते हैं श्री हरी आपका परामश उचित ही नहीं उत्तम भी है मैं ऐसा ही करूंगा नारायर नारायर माता पादली और विचा बोलेना को प्रणाम इतने लंबे समय तक आपके शुवा आशिर्वात से वंचीत रहने के कारण हम क्षमाप्रार्थी हैं बुद्धी सिध्धी गणेश की व्यस्तता में जानती हों और तुम दोनों रात दिन मेरे पुत्र की सेवा में लगी रहकर गणेश भक्तों को बुद्धी सिध्धी और रिद्धी प्रदान करती हों इसलिए तुम्हारे यहां नावा पानी की विवस्ता भी मैं समझती हूं मता तुम तो जानती हो कि आप दोनों का स्थान तो मेरे रिदय मंदिर में विराजमान है इसलिए प्रती दिन प्रात्ह काल मैं मस्टक चुका कर आप दोनों के दर्शन कर लेता हूं पुद्दम बुद्धी सिद्धी के साथ रहकर तुम्हारी भाशा कलात्मत और अलंकार पून हो गई है नट्राज शीव और नट्राग्मी शीवा का पूत्र होने के नाते मैं तो जन्मजात कलाकार ही हूं प्रभू यहां किसी की संगत्ती का प्रभाव नहीं है परन्तु देवर्शी नारत ने कैलाश चे गणेश लोग में हमें उल्हाना दिया कि हम कैलाश ना आकर अपने माता पिता की भक्ति से विमुख हो रहें इसी आरोग को असत्य साबित करने के लिए हम तीनों यहां आपकी सेवा में उपस्थित हैं प्रणाम देवर्शी आपके उल्हाना के फल स्वरूप हम तीनों यहां उपस्थित हुए हैं ना राए ना राए यह विगन हरता गणेश कैलाश पर आपके दर्शन पाकर मैं धन्य हुआ यह बोली ना थे मैं आपके चरणों में पारिजात का यह दिव्य फल समर्वित करना चाहता हुए प्रिपया आप इसे स्विकार करें अब आप मौन क्यों है क्या आपको मेरी भेट श्विकार नहीं जब तुमने हमें कुछ समर्वित किया है तो हमें उसे श्विकार करना ही होगा भक्त की भेट हम अश्विकार कैसे कर सकते हैं परन्तु यह दिव्य फल यहां रहा तो हमारे लिए समस्य उत्पन कर सकता है इसलिए हम इसे किसी को प्रदान कर देंगे हमारा पुत्र और पुत्रवधुएं यहां उपस्थित है स्वामी यह फल इनी को प्रदान कर दे इतनी समय के पश्चात यह तीनों आए हैं आशिरवास्वरुप इन्हें हमें कुछ तो देना ही होगा नहीं देवी इसके लिए हमें ब्रह्मा जी से परामर्ष लेना होगा इस भल की विचे तरताय हमारे लिए समस्य अभियूत्पन कर सकती है अब हमें आज्यादे प्रभू पुनशीक्र ही आपकी सेवा में हम उपस्थित होंगे तुमसे हमारे कोई भी मन की बाद चीपी हुई नहीं है पुत्र गणेश हम जब भी तुम्हें इस्मरन करें तुम उपस्थित हो जाया करो माता की आज्या मानने से ही पुत्र के सौभा आज्या में व्रिद्धी होती है इसलिए आपकी यहाँ आज्या मैं आवश्य मानूं कर अब मैं भी मुक्त हो गया नाराइड नाराइड इसमें ऐसी क्या विशेष्टा है स्वामी इस फल की सबसे बड़ी विशेष्टा यह कि इसमें तुम जो भी द्रिश्य देखना चाहोगी वही तुम्हें दिखाई देगा तुम इसी समय ब्रह्मदेव का स्मरण करके उन क्या शामंत्रित करो कि दब्रमदेव अग्या महादेव भगवान भोले नाथ आपको क्या शामंत्रित करना चाहते हैं मैं शीग रूपस्तित हुआ महादेवी मेरे लिए क्या ग्या है महादेव ब्रहमदेव हम आपसे इस दिव्य फल के विशे में परामर्श चाहते हैं नारत द्वारा पारिजा त्रक्ष से तोड़ा गया एक फल समस्या उत्पन कर सकता है इसलिए यहीं उत्तम होगा महादेव क्या आप इसे कुमार कार्थिके को प्रदान कर दें उनके लिए दिव्य फल का सबसे बड़ा उप्योग यहीं होगा वे मलेकारजुन जो त्रिलिंग के पास बैठे बैठे नित्य अपने माता पिता के दर्शन करते रहेंगे प्रत्य तो यह है कि इस दिव्य फल के आवशक्ता उन्हें ही है वेनिरंतर आप दोनों से मिलने के लिए व्यागर रहते हैं किन्तों अपने भक्त जंग को छोड़कर यहां नहीं आ जबते हैं यहां आपने अतियुक्तम परामर्श्तिया है प्रभ्मदेव हम इसी समय कार् तुरंत कैला शाओ हम तुम्हें कुछ प्रदान करना चाहते हैं जैसी आपकी आग्या माता यह देख रही हो रोनी विधाता की माया उधर देखो उस गजमुक और लंबोदर गनेश को उसे देखने के पशाथ उसकी उन दोनों सुन्दर पत्नियों बुद्धी और सिध्धी को भी देखो भला कोई मेल है इनमें